लोग कवित्री कहते हैं मुझे कविताओं पर मेरी तालियां बजाते हैं और मुझसे एक छोटा सा सवाल कर जाते हैं कि लिखना कैसे शुरू किया अक्सर आप से लोग भी पुछते होंगे कि कैसे लिखना शुरू किया तो मुझसे भी लोग पुछते हैं कि लिखना कैसे शुरू किया, बताओ तो अपना या कौन सा तरीका है और मैं बस मुस्कुरा कर कहती हूँ कि मैंने लिखना पापा से सीखा है पहले तजुर्बे अपने बताते हैं, फिर मेरे लेक पर कान लगाते हैं बड़ी गौर से सुनते हैं हर लवज मेरे, और मेरी हर गलती बड़े प्यार से मुझे समझाते हैं ना हूँ उनसे बहतर तो क्या हुआ, हर लवज में पाया मैंने उनका सलीका है गजल, कविताएं, किस्से कहानिया मैंने लिखना अपने पापा से सीखा है अर उनको बहुत होप से मेरी पोईट्री से, तो उसी पर लिखा है कि वो ना एक आस लगाए बैठे हैं, वो एक आस लगाए बैठे हैं, स्वपन आखों में सजाए बैठे हैं, चाहे कि जाने हर कोई मेरी कविता को, चाहे कि जाने हर कोई मेरी कविता को, इसी उमीद में तरी के हजार खुद को बताए बैठे हैं अरे मैं जानती हूँ उनके लेखों सा चटपटा नहीं मैं जानती हूँ कि उनके लेखों सा चटपटा नहीं मेरे कविताओं का स्वाद जरा सा फीका है compared to him मेरी कविताओं का स्वाद जरा सा फीका है पर एक बात कहूं, मैंने लिखना अपने पापा से सीखा है और अब उनकी लिखी हुई कविता सुनाना चाहूंगी उनके थोच बहुत डीप होते हैं तो उसमें इन्होंने लिखा था नारी के बारे में कि नारी तुम ही जननी जगत की कुपित हुई तो बनी चंडिका प्रेम पंत सुकुमारी राधिका बालक के मोपर नियुच्छावर, जिम छाया बर्गत की नारी तुम ही जननी जगत की तुमसे सकल जहान बना है तुमसे सकल जहान बना है, ग्रह नक्षत्र धर्ती सरिता है बिन घरनी घर भूत का डेरा, तुमसे शिष्टी पनपती नारी तुम ही जननी जगत की केहविधी उपजी कथा हमारी, नारी तुमहारी महिमान्यारी भगनी त्रिया मात्र ममता की, तुमही याद विरह की, नारी तुमही जननी जगत की और ये आखरी की दो लाइने की जन जन परम कृतक्ज तुमहारे, तुमसे बचपन सकल समारे युवा, रूप तेरी ममता है, युवा रूप तेरी ममता है शमाभाव मृदुमन की, नारी तुमही जननी जगत की नारी तुमही जननी जगत की Thank you झाल झाल